जानकी, कहां जा रही हूँ, हमारा कमरा यह है, खासतोर से सजाया हुआ, मैं इसी कमरे में सोचाती हूँ एक पुरुष जब एक स्री के गले में मंगल सुत्र बांगता है, तो वो कहता है कनिया, मैं अपना दिल, अपना नाम, पिमान, अपनी मर्यादा इस मंगल सुत्र में फिरो कर तेरे गले में बांग रहा हूँ अर्थात, मंगल सुत्र, एक पवित्रता का बंधन, बच्ची ने दूद पी लिया है, चलिए आभी खा लिजे, जोती, तुमसे एक बात कहनी है, कहीं, अब तुम यहा मताय करो, हाँ, जोती, तुम रोज यहां आकर इस बिना मा की बच्ची को, अपने प्यार से मा के घम को महसुस नहीं होने देती, इसके लिए मैं तुम्हारा एहसान बंदू, लेकिन इस तदर तुम रोज यहां आती जाती रहोगी, तो लोगों की जबान पर लगाम नहीं लगाई ज देंगे और तुम्हारी शादी में रुकावट आजाएगी, मेरी जिंदगी तो परबाद हो चुकी है, लेकिन मेरी और मेरी बेटी की वज़े से, तुम्हारा भविश्य परबाद नहीं होना चाहिए, मुझे समझने की कोशिच करो, अब कल से यहां मत आना, जाओ जोती, अब जाओ यहां से, लेकिन मा, अगर मैं वहां नहीं गई, तो उस ननी सी जान का क्या होगा, उसे पालना जीजा जी के बस की बात नहीं, तु ठीक कहती है चुती, लेकिन आप गर भी क्या सकते, जब मैंने उसे कहा, कि उस बच्चे की परवरिश मैं करती हूँ, तो वो मा शाना, नहीं, यह सब अपनी नसीब की बात है, शान्तर, इस मामले में हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, वो पापन ऐसा काम कर गई है, कि हमारे मुकत्तर में सारी जिन्दगी दुख सहना और रोना ही लिका है, इस परपादी का एक जिन्नेदार मैं भी हूँ शान्तर, मैं भी हूँ, आप कैसे जिवदार हैं, शान्तर, तुमने मुझे कितनी बार रोका, कि यह लड़की उसके लाइक नहीं, मगर मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी, उसकी शादी कर दी, यह सोच कर के शायद घरस्ती का बोज पढ़ने से उसके ख्यालात बदल जाए ख्यालात खात बदले, वो तो सब कुछ उल्टा बदल कर चली गई, मगर हम अपनी गलती को सुधारेंगे, हमारे दामाद के साथ जो अन्याय हुआ है, हम उसे न्याय पहुँचाएंगे, वो कैसे? अपनी बेटी जोटी की, उससे शादी करके क्या, मैं दुसरी शादी कर लूँ, नहीं बाबुजी नहीं, ये नामुम्किन है, पवित रगनी के चारो तरफ साथ फिरे लेने वाली पतनी, जिसने हमेशा साथ निभाने की कसम खाई थी, वो मुझे जिन्दिगी के बीच रास्ते में छोड़कर चली गई, मेरे मुकदर में अकेले ही रहना लिखा है बाबुजी, बच्पन में माबाप साथ छोड़कर चले गए, जवानी में बीवी ठुकरा कर चली गई, इस दिल का दिया तो बुच चुका है, अब कोई ऐसी जोती नहीं है, जो दोबारा रोशनी पैदा कर सके, है एक ऐसी जोती, मेरी बेटी जो तुम्हारी अंधेरी जिन्दगी में दोबारा रोशनी ला सकती है, नहीं बाबुजी, जोती मासुम है, उसे मुझ मनुस के साय से दुर रखी है, उसके लिए दूसरा कोई अच्छा सा लड़का तलाश करके, उसकी शादी कर दीजिए, नहीं बेटे, मनुस तुम नही मनुस दोस का मुकदर था, जो तुम जैसे देवता समान इंसान को ठुकरा कर चली गए, तो भारत तो खब से देखा नहीं जाता पेटे, जब से वो चली गई है, हम सब की नीन खाना पीना हराम कर गई है, इस तरह कब तक तड़कते रहोगे, उसकी लगाई हुई आग को आ इस बच्ची को मा मिल जाएगी, और हम लोगों को शांती, बेटे, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे पैरों पर सर रखतर तुमसे बिनती करने के लिए तैयार हूँ कि मेरी बेटी को अपना लो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, जो ती से शाती कर लो, हां कर दो ब बाबजी, जैसे आप लोगों की मरसी बेटी, मास्टर ची, क्यों बेटी, सुखी है ना, खुश है ना, मैं या तालुके में आफिस के काम से आया था, तो पता चला कि हमारे पुराने तालुक वाली जानकी यहां रहती है, तो मिलने चला है, घर काफी शांदार गारा है। कितना बड़ा भी है, वाह, यह जालर, सोफा, कुरसी, टेबल, जुमर, काफी तीमती होंगे ना, वाह बेटी, वाह, तुझे देखकर बड़ी खुशी हो रही है, और तेरा वो पगला, बुड़ा, बाब, बच्चों की तरह फूट-फूट के रोरों के करा था, कि मास्टर ना, ठीक ही तो है, वो गरीब, हल जोतने वाला किसान रामू, यह सब सु कहां से ला सकता था, नहीं, लेकिन बेटी, इसको मैं क्या कहके बुकारों, क्योंकि फेरे तो तुम्हारे हुए नहीं है, इसलिए तुम्हारे पती तो कही नहीं सकता, उसको पती नहीं कह सकता, स्कूल में पार्ट बढ़ाने की भाशा तो जानता हूं लेकिन इस मॉडन जमाने की नए रिष्टों की भाशा नहीं जानता, तुम्हें बता दो नो बेटी, अरे, तुम तो रोने लग गई, साइलेंस, मैं तो तुम्हें खुश देखकर जाना चाता तो तो तुम रोने ल स्कूल में पड़ती थी, तो एक कवीता थी जिसका मतलब था, कि अगर परिवार का एक साधिस से अच्छा हो तो उसके अच्छाई, पूरे परिवार का नाम रोशन कर देती है, वह कवीता तुम्हें घलत पड़ी थी और मैंने तुम्हें मारा था, और तुम्हें दूसरे कवीता सही पड़ी थी, अगर अब, अब तुम बड़ी हो गई हुआ, मार खाने के तुम्हारी उमर है नहीं और गलती जो तुमने की है, वह सुधरने के काभिल नहीं है, बेटे कवीता एक बार गलत पड़कर सुधारी जा सकती है, मगर जीवन, जीवन तो उसके लिखी व पड़ेगा, साइलेंस, साइलेंस, मास्टर ची, को, पड़ा, जीते रहो, बड़ी खुशी भी तुम से मिलकर, काफी परिवरता ना आगया है तुम में, बेटो तुम्हें याद है, जब तुम छुटपन में मेरे पास स्कूल में बढ़ा करते थे, तो अपना बाट रवान नहीं से पड़ जाते थे, कभी गलती नहीं करते थे, और मैं, तुम्हें देख देकर भविश्य के सपने देखा करता था, कि मास्टर, ये तेरा विद्यारती जो एक दिन तेरा नाम रोशन करेगा, काउं की इज़त में चार चांद लगाएगा, कितना उल्टा निकला, चा तुमने एक गदम उठा कर, इज़त की मुँपे धूल जोग दी, बद्दामी की कालक पोटी, मास्टर जी, मैं समझ रहा हूँ आप क्या कहना चाह रहे हैं, हमने गलत ही किया है, पाप किया है हमने, यही कहना चाह रहे हैं आप, आप चुक कह रहे हैं, वो भी ठीक है लेकिन क्या कभी किसी ने, आप नहीं सोचा कि यह अपने पती के घर में सुखी नहीं थी, मैं इसके बगार जिन्दा नहीं रह सकता था, अगर उन खोखले बंदनों को तोड़ कर, हम दोनों ने कठे जीवन गुजारने का फैसला किया है, तो इसमें क्या जुर्म किया है, क अगर बता ये क्या गलती किया है, कोई गलती नहीं किया, कोई पाप नहीं किया, तो फिर समझाओ इसको जो बच्चों की तरह फूट फूट के रो रही है, कहो इससे, वो समझती है कि उसने जुर्म किया है, गल्दी हुए उसकी हाथों, एक बात कहूं बेटा, और तो कोई हमित नहीं होती और अगर होती तो इस भारत देश में करोणों परिवार कभी सुकी रही नहीं सकते थे, करीबी के आग मिन को रिष्टों के बंदन जलकर खाक हो गए होते, अगर पतनी को कमी महसूस करके पने पती को छोड़ दे, या पती किसी कारण अपने पतनी को छ से छुड़ा कर ले जाएगा, और उसी कारण उस अवरत को आज हजारों साल बाद भी देवी मान कर उसकी पूजा की जाती है, सुमती का नाम सुना है ना, जो अपने कोड़ी पती को सर आंको पर बेठाए, दर्दर की ठोकरें खाती पिरती थी, इसलिए आज तक उसे महान आताब तक नाम दिया जाता है , शयाद वह तुम आरी तरह अकलमन देत होंगे, या जो कुछ उन्हों से की प सब्सक्राण felon लेकिन जाने से पहले गहाँगा, कि जो कुछ तुम ने किया वह लत है , 와 भलत है, मास्टर जी मेरे साथ चलेगी कहा किसके घर उस बापके घर जो तुम्हें मरा वह समझकर तुम्हारा शराद भी कर चुका है यह उस गाउं में जाओगी जिसके धरती पर तुम्हारे कदम रखनी की मुवानित हो गई अब तो मैं तो मेराम बाभू के घर पर नहीं ले जा सकता क्यूंकि करियों उसका तुम्हारी चोटी बहन के साथ विवा हो गया है अब स्पेटी बस एक बार घर छोड़कर जाने वाल इस्तरी शाख से टूटे वे पत्ते की तरह होती है तो तक्दीर की हवा जहां ले जाए पत्ते कुझा नहीं पड़ता है और फिर साइलेंस साइलेंस साइलेंस